सीरियल दिल को तुमसे प्यार की कहानी में आखिरकार चिराग ने अपने दिल की सुनी। जी हाँ, अपनी माँ के यहाँ ख्यालों को जानते हुए भी, जानवी के जाल के बिछते हुए भी उसने अपने दिल की सुनी और चिराग ने फाइनली यहाँ दीपिका के साथ शादी कर ली, उसकी मांग भर दी और इन सब में यहाँ दीपिका के पापा यशवंत ने इन दोनों का साथ दिया, इनकी खुशियों को आगे बढ़ाया। लेकिन अब यहाँ पर इनकी ये खुशियाँ जानवी के बर्थडे को और लावण्या के यहाँ पर बड़ी बहू को लेकर जो सपने थे उसे चूर चूर कर दिया है। अब दीपिका उसके घर की बड़ी बहू बन गई है और तो और उसके चिराग की पत्नी इस बात से वो इतनी खफा हो जाएंगी कि सीधे तौर पर कहेंगी कि मैं इस लड़की को अपने घर में कभी एंट्री नहीं दूंगी, ना ही किसी तरीके का कोई गृहप्रवेश होने वाला है इसका। दूसरी तरफ लावण्या की इस बात को जानने के बाद शोभा भी यही डिसीजन लेगी कि इस लड़की को तो मैं अब इस कांड के बाद अपने घर में एंट्री नहीं दूंगी, इस लड़की के चक्कर में मैं अपनी बेटी का बसने वाला घर नहीं उजाड़ सकती, जिससे अब यशवंत शॉक्ड हो जाएंगे और जानवी भी यही चाहेगी कि दीपिका नहीं आए। लेकिन तभी यशवंत जो फैसला लेंगे उससे सभी लोग शॉक्ड हो जाएंगे। जी हाँ, चिराग को वो अपने पुराने घर पर ले जाएंगे जो कि यहाँ पर यशवंत का अपना है, क्योंकि अभी तो दीपिका और पूरी फैमिली जो है वो रह रही है लावण्या के दिए हुए घर में रह रहे हैं। ऐसे में अब यशवंत कहेंगे ना लावण्या के दिए हुए घर में और ना ही मित्तल हाउस में, बल्कि हमारे पुराने घर में चिराग रहेगा। यानी कहानी में दीपिका नहीं बल्कि चिराग का गृहप्रवेश यशवंत करेंगे अब।